हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रतीक और स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले कि अगर आप Kotak bank एप्लीकेशन यूज़ करते हो और Kotak bank एप्लीकेशन में आपको अगर बेनिफिशियरी अकाउंट में जो है पैसा ट्रांसफ़र करना है तो उसमें क्या स्टेप्स इन्वॉल्व है सारे बताने वाला हूँ आज के वीडियो में। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी ही वीडियोस आगे भी देखने के लिए। तो बिना किसी देरी के जल्दी से वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। तो Kotak bank एप्लीकेशन से बेनिफिशियरी अकाउंट में पैसा पे करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे Kotak bank एप्लीकेशन ओपन करना होगा। एप्लीकेशन ओपन करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको आपके स्क्रीन के ऊपर देखने मिल जाएगा। तो काफी सिंपल तरीका है बेनिफिशियरी अकाउंट में पैसा ट्रांसफर करने के लिए। सबसे पहले आपको होम स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे ट्रांसफर मनी का जो ऑप्शन है वो सिलेक्ट कर देना है। ट्रांसफर मनी का ऑप्शन सिलेक्ट करते ही यहाँ पे सबसे पहला जो पेज ओपन होगा वो होगा जिसपे आपको आपका MPIN जो है सिक्स डिजिट MPIN वो एंटर कर देना है और आगे बढ़ जाना है। पिन एंटर करने के बाद जो ट्रांसफर मनी का ऑप्शन हमने सिलेक्ट किया था उसका नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा यहाँ पे। और इस पेज में आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे आपको बेनिफिशरीज एंड यूपीआई आईडी का ऑप्शन देखने मिल जाएगा, उसके ऊपर आपको टैप कर देना है। जैसे ही आप उसके ऊपर टैप कर दोगे आपको बॉटम में तीन ऑप्शन आएंगे। एक तो है add beneficiary, manage beneficiaries and manage UPI ID. अगर आपने अभी तक कोई बेनिफिशियरी अकाउंट ऐड नहीं किया होगा तो आप ऐड बेनिफिशियरी वाला ऑप्शन जो है सिलेक्ट कर सकते हो और उसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाया हुआ है, तो वो भी आप मेरे चैनल पर चेकआउट कर सकते हो। तो बेनिफिशियरी अकाउंट मैंने ऑलरेडी ऐड किया हुआ है, तो उस अकाउंट पर पैसा पे करने के लिए मैं मैनेज बेनिफिशियरी वाला जो ऑप्शन है वो सिलेक्ट कर दूंगा। मैनेज बेनिफिशियरी वाला ऑप्शन सिलेक्ट करते ही नेक्स्ट पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो दो अकाउंट जो है यहाँ पे मैंने पहले ही ऐड किए हुए हैं। तो सिंपली अगर मुझे इनमें से किसी भी अकाउंट के ऊपर पैसा ट्रांसफर करना है तो मैं उस अकाउंट को जो है सिलेक्ट कर दूंगा। तो मैं अकाउंट सिलेक्ट करके आगे बढ़ जाता हूँ। अकाउंट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा दोस्तों और यहाँ पे सिंपली आपको जो है नीचे स्क्रॉल कर देना है। अभी ऊपर जो है आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, तो डिलीट का और एडिट का। अगर आपको बेनिफिशियरी अकाउंट का कुछ डिटेल्स एडिट करना है तो आप यहाँ से कर पाओगे और डिलीट करना होगा तो आपको डिलीट के ऊपर टैप कर देना है। तो मनी सेंड करने के लिए हमको सिंपली नीचे स्क्रॉल कर देना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे बॉटम में। एक है बैक टू होम जो लेफ्ट हैंड साइड पे है ग्रे कलर में, और रेड कलर में आप देख सकते हो सेंड मनी का ऑप्शन है। तो आपको सेंड मनी के ऑप्शन के ऊपर टैप कर देना है। सेंड मनी के ऊपर टैप करते ही नेक्स्ट पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप चेक कर सकते हो यहाँ पे आपको अमाउंट एंटर करना है जितना आपको ट्रांसफर करना है और कुछ मैसेज आपको टाइप करना होगा ट्रांजैक्शन के साथ, तो यहाँ पे आप टाइप कर सकते हो और सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो अमाउंट मैं यहाँ पे फिलअप कर देता हूँ। एग्जांपल के लिए यहाँ पे मैं हंड्रेड रुपीज ट्रांसफर करके देखूंगा और रिमार्क में मैं टेस्ट यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। सारी डिटेल्स एक बार चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो आपके जिस अकाउंट से पैसा कट होने वाला है वो अकाउंट नंबर होगा यहाँ पे, और जिस अकाउंट में आप पैसा ट्रांसफर कर रहे हो उनका डिटेल यहाँ पे होगा। तो मैं मेरे ही दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर कर रहा हूँ फॉर एग्जाम्पल दिखाने के लिए। तो सारी डिटेल्स हो गई। अभी मैं कंटिन्यू के ऊपर टैप कर दूंगा।
कंटिन्यू के ऊपर टैप करने के बाद यहाँ पे जो है आपको ऑप्शंस आएंगे, आप कौन सा पेमेंट मेथड चूज करना चाहते हो। IMPS है, NEFT है, या फिर पेमेंट आपको स्केड्यूल करना होगा तो एक पर्टिकुलर टाइम पे या डेट पे, तो आप स्केड्यूल पेमेंट वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। तो मुझे इमीडिएट ट्रांसफर करना है तो मैं IMPS का ऑप्शन ऑलरेडी सिलेक्टेड है तो उसके साथ ही आगे बढ़ जाऊंगा। यहाँ पे कंटिन्यू पे आपको सिंपली टैप कर देना है। कंटिन्यू के ऊपर टैप करने के बाद फाइनल पेज यहाँ पे आ जाएगा। इस पेज पे आप सारी डिटेल्स एक बार फिर से चेक कर सकते हो। यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स जो है फिर से देखने मिल जाएगी, कितना अमाउंट आप ट्रांसफर करने वाले हो। और Kotak Bank में एक चीज़ अच्छा है कि आप अगर आपके अकाउंट से पैसा ट्रांसफर कर रहे हो तो ट्रांसफर होने के बाद कितना बैलेंस बचेगा वो आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। और सारी चीज़ें एक बार चेक कर लीजिएगा और एट दी एंड आपको कंफर्म एंड पे का ऑप्शन सिलेक्ट कर देना है। तो कंफर्म एंड पे के ऊपर टैप करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा एंटर सिक्स डिजिट MPIN. तो ट्रांजैक्शन कंप्लीट करने के लिए आपको यहाँ पे जो है आपका पिन एंटर करके ओके कर देना है और आपका ट्रांजैक्शन जो है सक्सेसफुल हो जाएगा। तो दोस्तों यही सिंपल तरीका है जिसे फॉलो करके आप Kotak Bank एप्लीकेशन में जो है बेनिफिशियरी अकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर सकते हो। तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मैं आप सबसे मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में। धन्यवाद।